फ्रेंड्स, जल्दी ही तीज आने वाली है और भी बहुत सारे फेस्टिवल्स आने ही वाले हैं। तो स्पेशली तीज में जो महिलाएं होती हैं वो बहुत अच्छे से सजती संवरती हैं। और तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आज एक लुक आप लोगों के साथ शेयर करूं और एक लुक क्रिएट करूं बहुत ही सस्ते प्रोडक्ट के साथ। तो पूरी वीडियो ज़रूर देखना। तो सबसे पहले मैंने लगाया है फेस मिस्ट टोनर। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल सा गुलाब जल भी लगा सकते हैं। अपने लिप्स को हाइड्रेट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो उसके लिए मैंने लगाया है lip liner, sorry lip guard लगाया मैंने। उसके बाद मैंने लगाया है मॉइस्चराइज़र। तो जो है बहुत ही बहुत ही बहुत ही सुंदर लग रहा था ये लुक, बहुत पसंद आया सबको। जो जिन लोगों ने अभी तक फ़ोटोज़ देखी है इंस्टाग्राम पे मैंने शेयर की हुई है, आप लोग भी फॉलो करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो ये मैंने लगा लिया है प्राइमर। प्राइमर की जगह आप एलोवेरा जेल लगा सकते हैं। और ये सारे स्टेप्स बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि ये आपकी जो स्किन होती है उसको सेफ़ भी रखते हैं और प्लस आपका जो मेकअप है बहुत अच्छा लगता है, बहुत स्मूथ लगता है। उसके बाद मैंने ये वो सॉरी फाउंडेशन लगाया है। तो मैंने पहले सोचा था कि मैं बीबी क्रीम या फिर सीसी क्रीम से करूं, फिर मैंने सोचा चलो ठीक है फाउंडेशन ही लगा लेती हूँ। तो आप कोई भी बीबी या सीसी की क्रीम से लगा सकते हैं, कर सकते हैं। तो ये फटाफट से मैं ब्लेंड कर लेती हूँ और मैंने थोड़ी सी वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड किया है। ये जो आपको आठ मिनट की वीडियो दिख रही है ये बहुत लंबी थी तो कट कुट करना पड़ता है। तो ये मैंने लगाया कंसीलर। वैसे तो भगवान की दया से मेरे डार्क सर्कल्स नहीं है, बट थोड़ी सी जो आइज़ होती हैं वो डिफाइन लगने लगती हैं। तो अगर आपके पास कंसीलर भी नहीं है तो आप कंसीलर की जगह पे वही फाउंडेशन या फिर बीबी क्रीम जो भी आपके पास है उसको यूज़ करके अच्छे से उसको आप जो है डैप डैप कर दीजिए। तो ये अभी मैं इसको जो है अच्छे से आप देख सकते हैं कि लगा लूँगी और इसके बाद मैं थोड़ा सा कॉन्टूर करूँगी। और कॉन्टूर आप करते ही आप देखना कि जो फेस है वो कितना डिफाइन लगने लगता है, कितना अच्छा लगने लगता है। तो ये जो मेरा फूला फूला सा चेहरा है ये बिल्कुल आप देखेंगे अभी कितना अच्छे से शेप में आ जाएगा। तो इस तरीके से मैं कॉन्टूरिंग कर रही हूँ अपने फेस की। और हर इंसान की जो भी फेस की जो बनावट होती है ना उसके हिसाब से अलग-अलग तरीके से कॉन्टूरिंग होती है। तो मेरी जो फेस की बनावट है आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है, तो मैं ऐसे कर रही हूँ। तो अच्छे से आप इसको लगा लें। और बहुत इसमें मैंने बहुत कम प्रोडक्ट, मतलब बहुत ही सस्ते प्रोडक्ट का यूज़ किया। आप इसमें देख सकते हैं कि आ, कोई भी जो प्रोडक्ट है वो आपको कोई भी प्रोडक्ट महंगा नहीं दिखेगा, या फिर कोई प्रोडक्ट बहुत ही ऐसा नहीं है कि कंपलसरी है। मैं आपको उसके सारे ऑप्शंस भी मैंने शेयर कर दिए हैं। तो आप बहुत सस्ते चीज़ों से एक अच्छा लुक बना सकते हो अपना। तो मैंने पहले तो स्पॉन्ज से आ, किया, उसके बाद फिर मैंने सोचा नहीं मैं ब्रश से कर लेती हूँ, यानी कि मतलब ब्यूटी ब्लेंडर की जगह आप ब्रश भी यूज़ कर सकते हो या फिर ब्यूटी ब्लेंडर भी यूज़ कर सकते हो।
तो आप देख सकते हैं, डिफरेंस देख सकते हैं कि दूसरी वाले जो साइड का चीक है वो कितना पतला लग रहा है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पाउडर यानी कि कॉम्पैक्ट लगा लूँगी और इसको एक्स्ट्रा लगा के मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी, अभी मैं सेट नहीं करूँगी ताकि कुछ भी आई शेडो ज़रा सा गिरे या फिर जो पसीना वगैरह हो ये सूख ले। तो जो है आप, मैं आई का मेकअप करूँगी। तो सबसे पहले तो मैं कभी-कभी ऐसा होता है मैं आई मेकअप पहले कर लेती हूँ, लेकिन आज मैंने आई मेकअप बाद में किया था। तो सबसे पहले मैंने इसमें से गोल्डन शेड पिक किया है और इसको मैं अच्छे से स्मच कर दूँगी। आपको अच्छे से, बहुत अच्छे से, जितने अच्छे से आप ब्लेंड करेंगे ना उतना अच्छा कलर आता है। और दूसरी बात ये बात ये दूसरी बात ये है कि कोई भी हार्श लाइन नहीं दिखती है, तो आपका मतलब जो मेकअप है ना वो बिल्कुल नेचुरल लगता है। तो सबसे जो लंबी कहानी होती है ना वो ब्लेंडिंग की ही होती है। जितने अच्छे से आप मेकअप को अच्छे से ब्लेंड करेंगे उतना ही अच्छा आपका मेकअप निखर के आएगा और उतना ही नेचुरल लगता है, सबसे बड़ी बात। तो ये मैंने देखो दोनों आँखों को मैंने कर लिया है तैयार, और ये आ, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लिया था तो इसलिए वो आपको उतना ज़्यादा दिख नहीं रहा होगा। तो मैं मेकअप कर रही थी ना तो सामने ही बैठे थे मेरे दो शैतान और वो ऐसे ऐसे कमेंट्री <laughs> कर रहे थे ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। तो मैंने यहाँ पे ना आईलाइनर लिया है और ये मैंने जेल में लिया है क्योंकि मुझे इसके ऊपर शेडो अभी लगाना है। तो आप अगर आपके पास जेल वाले आईलाइनर नहीं है तो आप इसमें जो आपके पास जो काजल वाले आते हैं ना वो लगा सकते हो। तो इसमें से मैंने ग्रीन कलर पिक किया है और ग्रीन इसलिए क्योंकि मेरी जो साड़ी है वो ग्रीन है। तो इसके ऊपर मैं ऐसे ही स्टिक कर दूँगी, आप देख सकते हो कि कुछ भी ज़्यादा करूँगी नहीं मैं, बस उसी के ऊपर चिपका दूँगी और बहुत अच्छे से वो स्टिक हो जाता है उसके ऊपर। इसमें मैंने बहुत सारी वीडियोस डाल रखी हैं इंस्टाग्राम पे, बहुत सारी रील्स बनाई हैं, बहुत सारी फ़ोटोज़ मैंने डाल रखी हैं। तो हल्का सा मैं दूसरी आंख में भी मैंने लगा लिया है, हल्का सा मैं नीचे लोअर लैशेज पे भी अपने स्मच करूँगी ताकि आंखें मेरी थोड़ी सी बड़ी बड़ी लगें, जो इतनी छोटी छोटी सी मेरी आंखें हैं। सो ऐसे मैंने लगा लिया और आप देख सकते हो कि कितनी सुंदर, जब आधा अधूरा मेकअप हुआ रहता है ना लिटरली मतलब इतना गंदा लगता है ना कि ऐसे लगता है पता नहीं किसी प्लानट से आए हैं। तो अच्छा, मैं अभी आईब्रोज़ फिल कर रही हूँ। वैसे तो ऊपर वाले की कृपा से मेरी आईब्रोज़ भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरी नेचुरली इतनी अच्छी है, लेकिन लास्ट में थोड़ा सा ऐसे रह जाता तो मैंने सोचा चलो ठीक है फ़ोटोज़ में और अच्छा आएगा। तो मैं क्या करती हूँ, जब भी मैं आई शेडो अपनी फिल करती हूँ ना तो आई, क्या बोल रही हूँ मैं, तो जब भी मैं अपने आईब्रोज़ फिल करती हूँ ना तो मैं आ, उसको एकदम से वो जो पेंसिल होता है ना उसको लेके कुछ लोग कुछ लोग ऐसे आगे ही धर के एकदम लगा लेंगे, इतना गंदा लगता है वो। तो इसीलिए मैंने मैं सिर्फ लास्ट में लगाती हूँ और वो जो मैंने लाइनर लगाया था ना उसी में से मैंने पोंछ के लगाया है, एक्स्ट्रा मैंने लिया है। तो ये है अभी एक औजार, एक यंत्र है। मैंने पहले सोचा कि मैंने फॉल्स लैशेज़ लगा लूँ, फिर मैंने सोचा नहीं नहीं यार, सिम मतलब कि ऐसे अफोर्डेबल लुक कर रहे हैं तो क्यों ना ऐसे ही करें। तो मैंने एक औजार लिया, उसके साथ अपनी आईब्रोज़ को थोड़ा सा टेढ़ा कर लिया और उसके बाद मैं मस्कारा अप्लाई करूँगी। तो मस्कारा आप जब भी अप्लाई करें ना, दो लेयर अप्लाई करें, इससे आपको लैशेज़ लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो वैसे भगवान ने ये मुझे नहीं दिया है ज़्यादा अच्छा, तो मेरी लैशेज़ उतनी घनी नहीं है। हाँ, तो मैंने ये इनर पे लगा लिया है, इनर <laughs> कॉर्नर पे लगा लिया है मैंने ये हाइलाइटर, और इससे जो आपकी आंखें होती हैं और भी कुछ ज़्यादा खूबसूरत लग जाती हैं, हो जाती हैं। और ये जो है मैंने यहाँ पे और हाइलाइटर लगा लिया ताकि मेरी जो आईब्रोज़ हैं थोड़ा सा डिफाइन लगने लगे, सुंदर सुंदर से लगने लगे। तो अभी मैंने और भी बाकी चेहरों, बाकी जगहों पे भी मैंने लगा लिया है हाइलाइटर कुछ इस तरीके से। और मैं सच्ची बताऊं, मैं अपने आप को ही मैं बड़ी अच्छी लग रही थी। एक तो पता नहीं क्यों, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा दिन बाद मेकअप किया था शायद इसलिए, और दूसरी बात अच्छी लग रही थी यार, मेरे को बहुत अच्छा हुआ था मेकअप। तो मैंने लगा लिया लिपस्टिक। और पता है आपको, लिपस्टिक लगाते समय जो लिपस्टिक मुझे चाहिए थी लगाने की वो मुझे मिली नहीं। फिर बाद में मुझे जब मैंने लगा वगा के वीडियो बना के ख़त्म कर दिया तब मुझे याद आ रही यार वो तो पर्स में रखी है, मैं कहीं गई थी तो लेके गई थी। हाँ, तो अब हम लगा लेंगे ब्लश। तो कुछ इस तरीके से हम लगाएंगे और अपने चेहरे को बढ़िया सुंदर सुंदर बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने ब्लश भी लगा लिया है। और क्योंकि Teej Makeup है तो इसमें तीज में आ, हमारे स्पेशली हमारे यूपी में सिंदूर बहुत ही अच्छा और कंपलसरी माना जाता है। तो सिंदूर हम लगाएंगे। तो ये सिंदूर गणपति बप्पा के अंदर <laughs> विराजमान है सिंदूर। तो अभी हम बिंदी लगा लेंगे और उसके बाद मैं रेडी होके आपसे मिलती हूँ। ये जादू तो कितनी सुंदर लग रही हो ना मैं, आप देख सकते हो। अच्छा चलो ठीक है, जोक्स अपार्ट, आप लोग मुझे बताओ कि आप मुझे टेन में से कितने मार्क्स देने वाले हो इस लुक के लिए, कि मैंने ये मेकअप कैसा किया और आप लोगों को ये मेकअप कैसा लगा। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये मेकअप अच्छा लगा। इंस्टाग्राम पे आप लोग ये सारी पिक्चर्स देख सकते हैं, बहुत सारी मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेकअप अच्छा लगा। और भी ऐसे ही मेकअप देखना चाहते हैं तो चैनल पे कमेंट ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।